हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Mathelogy में, जहां हम नया कुछ सीखते हैं या सीखने का प्रयास करते हैं। तो बच्चों, इस दो मिनट के वीडियो के क्लिप में आज हम बात करने वाले हैं स्पेशली जीरो ऑफ Polynomials. किसी Polynomial का जीरो क्या होता है, तो डेफिनेशन पहले आप समझेंगे, उसके बाद हम एक एक दो एग्जाम्पल के थ्रू आपको और ज्यादा क्लियर करेंगे। डेफिनेशन ये कहता है, अगर कोई भी Polynomial दिया गया है तो उस Polynomial में जब हम वेरिएबल की value रखें और वो पूरा Polynomial क्या बन जाए, जीरो बन जाए, तो वेरिएबल की उस value को कहा जाता है जीरोस। डेफिनेशन ये कहता है zeros of a polynomial can be defined as the points where the polynomial becomes zero as a whole. A polynomial having value zero is called zero of polynomial. For example, अगर कोई Polynomial है px x plus two, अगर हम x की प्लेस पर माइनस टू रख दें, माइनस टू, तो p हमें क्या मिलेगा, p minus two will be minus two plus two equal to zero. तो यहां पर x equal to minus two रखने पर पूरा Polynomial, होल Polynomial किसमें कन्वर्ट हो गया, जीरो में। That's why x equal to minus two is a zero of px। क्या हो सकता है, जीरो ऑफ px। अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं इस वीडियो के अंत में, अगर आपको आंसर पता होगा तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर कोई quadratic polynomial दिया गया है तो उसके कितने जीरोस होंगे? अगर कोई quadratic polynomial दिया गया है तो उसके कितने जीरोस होंगे? Thank you so much.